नमस्कार साथियों, चाय के डिस्पोजेबल कप में मैंने आज बेकिंग की है और successfully mango fruit cup cakes बन के तैयार हो गए हैं। बहुत इजी रेसिपी है, बिना किसी कलर और बिना किसी एसेंस के। जब भी मीठा खाने का दिल करे, फटाफट से इस रेसिपी को आप बना सकते हैं। बिना ओवन का बनाया है मैंने और बिना अंडे का। कढ़ाई में बेक किया है। बहुत ही इजी रेसिपी है ये और बहुत टेस्टी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए एक पका हुआ आम लेना है। इसको कट करके इसके अंदर का भाग निकाल लेना है। याद रखिएगा कि इस केक को बनाने के लिए मैंने कोई भी आर्टिफिशियल कलर और एसेंस का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है। नेचुरल कलर है तो जिस तरह का आप आम सेलेक्ट करेंगे वैसा ही कलर आएगा केक का और वैसा ही टेस्ट भी होगा। मैंने लंगड़ा आम यूज़ किया, इसको मालदा भी कहते हैं, बहुत ही मीठा होता है ये आम। आप इसकी जगह अल्फांजो भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा कलर आता है। अब परफेक्ट मेज़रमेंट के लिए मैं इसको कटोरी में रख रही हूँ। आधी कटोरी मैंगो के पीसेस होने चाहिए। आधी कटोरी चीनी भी लेनी है, मिक्सी में डाल देना है और ये मैंगो के पीसेस को भी डाल करके अच्छे से ग्राइंड कर देना है। अब आधी कटोरी एकदम ताज़ी दही लेनी है और एक तिहाई कटोरी ऑयल लेना है, मतलब वन फोर्थ कटोरी से थोड़ा ज़्यादा, चम्मच से चार चम्मच, और इसको अच्छे से ग्राइंड करना है। अब एक कटोरी में छन्नी रख करके वन एंड हाफ कटोरी मैदा लेना है, एक कटोरी और आधी कटोरी और, एक चम्मच और आधी चम्मच और बेकिंग पाउडर लेना है और सिर्फ आधी चम्मच बेकिंग सोडा। इन तीनों को डाल करके अच्छे से छान लेना है। एक बार फिर से इसको मिला देना है। उसके बाद जो मैंगो दही जो ब्लेंड करके हमने रखा था वो डाल करके इसको अच्छे से मिक्स करना है, केक का बैटर बनाना है। लेकिन याद रखिएगा इसमें जो दही हमने डाला है वो दही बिल्कुल ताज़ी होनी चाहिए, नहीं तो केक का स्वाद बिगड़ जाएगा। केक का बैटर अभी काफ़ी थिक है, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। आप इसकी जगह दूध भी यूज़ कर सकते हैं रूम टेम्परेचर का। फिर से थोड़ा पानी डाला है मैंने, टोटल तीन चम्मच पानी डाला है मैंने अभी तक। और ये बैटर अब परफेक्ट हो गया है बेकिंग के लिए, इस टाइप का होना चाहिए। थोड़ा सा टूटी फूटी भी डाल दिया है मैंने, आप इसकी जगह ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। इसको हल्के हाथों से बस थोड़ा सा मिक्स कर देना है, ओवर मिक्स नहीं करना है अभी। इसको बनाने के लिए चाय वाले डिस्पोजेबल छोटे-छोटे कप ले रही हूँ मैं। इसकी जगह आप डिस्पोजेबल कटोरी भी ले सकते हैं। इसमें थोड़े-थोड़े से ऑयल डाल देने हैं और ब्रश से अच्छे से मिला देना है। बहुत ही अच्छे से इसमें बेक भी हो जाता है और निकल भी जाता है।
अब केक के बैटर को इसमें डाल देना है। ध्यान रखिएगा पूरा नहीं भरना है, थ्री फोर्थ ही भरना है, मतलब आधे से थोड़ा ज़्यादा। बैटर डालने के बाद ऐसे तीन चार बार टैप कर देना है। ऊपर से थोड़ी सी टूटी फूटी लगा दिया है मैंने सुंदर दिखने के लिए। अब कढ़ाई में एक स्टैंड रख करके इसको कवर करके मीडियम आंच पे पाँच मिनट गर्म करना है और होल में कागज़ ज़रूर लगा दीजिएगा ताकि गर्म हवा बाहर ना निकले। पाँच मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई भी थोड़ी गर्म हो गई है। अब एक प्लेट रख करके सारे कप केक को इसके ऊपर रख देना है। ये डिपेंड करता है आपके कढ़ाई के साइज़ के ऊपर। अगर बड़ी कढ़ाई हो तो एक बार में ज़्यादा कप केक भी बेक कर सकते हैं। अब कवर करके 20-25 मिनट बेक करना है एकदम स्लो फ्लेम पे। 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए कितना खूबसूरत है ना। एक बार चेक कर लेती हूँ मैं पहले। ये देखिए बिल्कुल क्लीन आ गया। अब इसको फटाफट से निकाल लेना है कि ओवर बेक ना हो जाए। पास से भी देख लीजिए कितना सुंदर बेक हुआ है ना। अब उसी गरम कढ़ाई में फटाफट से बाकी बचे हुए कप केक्स को भी रख करके एकदम स्लो फ्लेम पे बेक कर लेना है। टोटल आठ कप केक बन गए हैं, चार पहले और चार अभी। इसको भी एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि अच्छे से बेकिंग हुई है कि नहीं। ये देखिए बिल्कुल क्लीन आ गया और क्या खूबसूरत लग रहा है ना। बिल्कुल पास से दिखला रही हूँ मैं आपको। इस डिस्पोजेबल कप को भी बेकिंग के बाद मैं आपको चारों तरफ से दिखा रही हूँ, ये कहीं भी जला हुआ नहीं है। इससे केक निकालना बहुत इजी है, बस हल्का सा इसे रब करके धीरे से बस खींच लेना है। ये देखिए फटाफट बाहर आ गया। कट करके भी दिखा रही हूँ आपको। ये देखिए चाकू में कहीं भी कुछ चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब एकदम परफेक्ट बेकिंग हुई है। एकदम पास से इसका टेक्सचर भी देख लीजिए, कितना सुंदर लग रहा है ना। हर एंगल से मैं घुमा घुमा के आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि आपको इसका टेक्सचर समझ में आ जाए। रियली बहुत अच्छी रेसिपी है, आप भी इसको बना के एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। बाय।